नमस्कार, प्रणाम, क्षमा कीजिएगा खांसी के लिए थोड़ा सा हेल्थ में। नमस्कार, प्रणाम, मैं रजनीश कुमार पांडे एक बार पुनः आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल PracticeMock SSC पे। आज का पहला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाल ही में, हाल ही में जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज हुई है, ठीक है, संयुक्त सैन्य अभ्यास हुआ है, जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज हुई है हाल ही में, और ये मिलिट्री एक्सरसाइज काफ़ी होती है, है ना, तो सारी इंपॉर्टेंट है और सारी जितनी भी करंट के पॉइंट ऑफ व्यू से चली है वो सारा मैं साथ के साथ कराता गया हूँ, ठीक है। तो हाल ही में संयुक्त सैन्य अभ्यास भारत और मलेशिया के बीच में हुआ, ठीक है, उसका नाम क्या है? हाल ही में इंडिया और मलेशिया के बीच में जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज हुई जिसका नाम है हरिमऊ शक्ति, ठीक है। तो इसे थोड़ा सा पकड़ भी सकते हैं, हरि है ना, हरि मतलब भगवान नारायण, तो भारत से है, और मलेशिया में क्या है, मतलब, अ, मऊ है, मतलब एम है, तो थोड़ा सा मतलब एक पकड़ सकते हैं। तो इंडिया और मलेशिया के बीच में कौन सा संयुक्त सैन्य अभ्यास हुआ? हरिमऊ शक्ति, ठीक है। तो ये इम्पोर्टेंट <coughs> प्रश्नों में से एक है। संजय कुमार जैन, संजय कुमार जैन ये नाम चर्चा में है क्योंकि संजय कुमार जैन जो हैं वो सीएमडी बने हैं किसके? आईआरसीटीसी के, आईआरसीटीसी के, है ना, इंडियन रेलवे जो कैटरिंग सर्विस होती है इनकी, है ना, जिससे हम चाय पीते हैं उस पर लिखा रहता है, रेलवे में हम चाय पीते हैं तो कप में लिखा रहता है ना आईआरसीटीसी, वो सारी चीज़ें, खाना मिलता है, है ना, तो वो सारी चीज़ें। तो आईआरसीटीसी के सीएमडी कौन है? संजय कुमार जैन। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र दिवस यानी कि यूनाइटेड नेशन डे को, यूनाइटेड नेशन डे को सेलिब्रेट किया गया। वो प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? 24 अक्टूबर को। 24 अक्टूबर को प्रत्येक वर्ष यूनाइटेड नेशन डे मनाया जाता है। बात करें एशियंस गेम की, ये वाला टॉपिक मैं आप लोगों को भूलने नहीं दूंगा। बात करें यदि एशियंस गेम्स की तो 2022 में होने थे, प्रत्येक 4 साल बाद होते हैं, तो ये इसे जो है 2022 और 23, अ, मानेंगे, है ना। और कहाँ पर हुआ ये? ये हुआ चाइना के हांगझू में। चाइना के हांगझू में एशियंस गेम्स 2022-23 हुए। कहाँ पे? चाइना के हांगझू में। कब से कब तक हुए थे? 22 से 28 अक्टूबर तक ये जो है गेम हुए थे, है ना। 22 से 28 अक्टूबर, थोड़ा सा यहाँ पे करेक्ट कर, हाँ चलिए देखिए एशियंस गेम की डिटेल्ड वीडियो मैं आप लोगों के लिए करा चुका हूँ। एशियंस गेम और मतलब जितने भी हॉट टॉपिक की वीडियोस हैं, चाहे वो नोबेल अवार्ड हो, एशियंस गेम हो, जो मणिपुर वाला टॉपिक था, जो चंद्रमा का जो हमारा मिशन था, जो सो आदित्य एल वन मिशन था, सारी वीडियोस जो है प्लेलिस्ट में है, वहाँ पे जाके बनाइए और मुझे कमेंट में बताइए। मैंने कल भी पूछा था एशियंस गेम का मोटो, एक स्टूडेंट ने ही बताया है, बाकी आप सभी लोग बताएँ। एशियंस गेम जो चाइना के हांगझू में हुआ वो कौन सा संस्करण था? उन्नीसवां संस्करण था, ठीक है, उन्नीसवां संस्करण था वो, 2022-23 कहलाएगा, प्रत्येक चार वर्ष बाद होता है। मुझे आप लोग कमेंट करके बताइए एशियंस गेम कब हुए, है ना, क्या ये 22 से 28 अक्टूबर 2023 सही है या ये गलत है, है ना। यहाँ पे जो है क्वेश्चन मार्क है, इसका आंसर आप लोगों को देना है और वो आप लोग देंगे, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे जो कि एक बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट है, स्टैटिक से भी कनेक्ट करेंगे। अगर मैं बात करूं चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की तो वो कौन है? D Y Chandrachud, D Y Chandrachud, ठीक है। ये जो है इनके पिताजी भी जज रह चुके हैं और ये उत्तर प्रदेश में भी इन्होंने अपनी सेवाएं दी है। और ये जो डी वाई चंद्रचूड़ जी हैं ये पचासवें सी जे आई हैं, तो अर्धशतक सेंचुरी वाला पॉइंट है तो इम्पोर्टेंट है ना। तो ये क्यों चर्चा में है? ये इसलिए चर्चा में है क्योंकि इन्हें क्योंकि इन्हें एक अवार्ड मिला है, अवार्ड फॉर ग्लोबल लीडरशिप, वैश्विक नेतृत्व के लिए इन्हें पुरस्कार मिला है, है ना, Harvard university, Harvard law school द्वारा, ठीक है, हार्वर्ड लॉ स्कूल द्वारा इन्हें वैश्विक नेतृत्व के लिए पुरस्कार अवार्ड फॉर ग्लोबल लीडरशिप प्रदान किया गया। किसे? सीजेआई, भारत के मुख्य न्यायाधीश डीवाई जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ को। आर्टिकल वन टू का फोर क्या सुप्रीम कोर्ट के गठन की बात करता है, टू वन का फोर हाई कोर्ट के गठन की बात करता है। ये मैंने शायद पहले भी इस बारे में आप लोगों को बताया होगा। अगला प्रश्न, अमृत काल विजन 2023 का संबंध किससे है? तो इसका संबंध ब्लू इकोनॉमी से है, इसका संबंध ब्लू इकोनॉमी से है, है ना, समुद्री उद्योग एक तरह से बात करेंगे, है ना, समुद्री उद्योग। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इसकी चर्चा भी है की है। तो अमृतकाल विजन दो हज़ार सैंतालीस का संबंध समुद्री उद्योग से है, ठीक है। अगला प्रश्न, अशोक, अशोक वासवानी ये चर्चा में है क्योंकि ये हाल ही में कोटक महिंद्रा बैंक के सीएमडी और सीईओ बने हैं। ठीक है, कोटक महिंद्रा बैंक के, कोटक महिंद्रा बैंक के ये सीईओ और सीएमडी बने हैं। ठीक है, सीएमडी और सीईओ, सॉरी एमडी और सीईओ बने हैं। तो यहाँ आप लोगों को याद रखना है, कोटक महिंद्रा बैंक के सीईओ और एमडी कौन बने हैं? अशोक वासवानी। चर्चित नाम है, नियुक्ति है, इंपॉर्टेंट है, इसलिए याद रखेंगे। अनुभव अवार्ड 2023, अनुभव अवार्ड, अनुभव पुरस्कार 2023 का जो है अनुभव अवार्ड 2023 ये किस केंद्रीय मंत्री द्वारा प्रदान किया गया? तो ये जितेंद्र सिंह के द्वारा प्रदान किया गया। जितेंद्र सिंह जी के द्वारा ये पुरस्कार प्रदान किए गए अनुभव अवार्ड 2023 वाले। ठीक है, अगला प्रश्न, आयुर्वेद दिवस, आयुर्वेद दिवस 2023 इसकी थीम क्या थी? इसकी थीम है एक स्वास्थ्य के लिए आयुर्वेद। ठीक है, Ayurveda for a health, Ayurveda for a health, एक स्वास्थ्य के लिए आयुर्वेद। ठीक है, ये इसकी थीम है आयुर्वेद दिवस 2023 की थीम। ठीक है, तो ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न में से एक है। अगला प्रश्न एक और देखते हैं, भारत का पहला नैनो डीएपी प्लांट कहां पर बना है, है ना? भारत का पहला फर्स्ट नैनो डीएपी प्लांट कहां पर बना है? गुजरात में। ठीक है, इंपॉर्टेंट प्रश्न में से एक है। अगला लास्ट देखेंगे, NECL, NECL national cooperative, national cooperative for exports limited, for export. देखें सीधे सीधे प्रश्न मैं आप लोगों से बता रहा हूं ताकि आप लोग भूले नहीं, ठीक है, भूलना मत। एनसीईएल है ये, है ना, NCEL national cooperative for export limited को हाल ही में लॉन्च किया है, किसने? केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी ने। बहुत से बच्चों को कंफ्यूजन रहता है गृह मंत्री, ठीक है, और रक्षा मंत्री। गृह मंत्री अमित शाह जी हैं, रक्षा मंत्री कौन है? रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी हैं। तो यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। तो एनसीईएल जो national cooperative for export limited है उसको लॉन्च किया है अमित शाह जी ने, इसके लोगों का अनावरण किया है और इसके क्या, इसके लोगों का अनावरण किया है और साथ ही साथ जो है इसकी वेबसाइट का भी अनावरण इन्होंने ही किया है, ठीक है। तो याद रखेंगे आयुर्वेद दिवस 2023 की थीम क्या है? Ayurveda for a health. Bharat का पहला फर्स्ट भारत का नैनो डीएपी प्लांट भारत के किस राज्य में? गुजरात में, ठीक है। NCEL national cooperative for export limited का लॉन्च किया अमित शाह जी ने और इसके साथ साथ इसके लोगो और वेबसाइट का भी अनावरण इन्होंने ही किया है। तो I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। नोट्स जरूर बनाते चलें, डेली का डेली करते चलें, ताकि आप लोगों के पास जो है कम से कम तनाव, कम से कम टेंशन रहे करंट अफेयर्स की, क्योंकि आप लोगों को बाकी सब्जेक्ट्स भी करने हैं। तो ये डेली चीज़ें करेंगे, खूब मन लगाकर पढ़ाई करेंगे, सक्सेस जरूर होंगे डेफिनेटली, है ना। We shall overcome one day, है ना। कल पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।